जैसरी कृष्णा दोस्तों, दोस्तों, संपूर्ण जगत में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है, जिसका सामना मुस्किलों से ना हुआ हो, क्योंकि जिस तरह समय चक्र बदलता है, दिन होता है, फिर उसके बाद रात्री आती है, ठीक हो ऐसे ही दुख के बाद सुख एवं सुख के दोर में हमें मुसीवतों से लड़ने की प्रेणा मिलती है, और अगर हमने कोई बड़ा लक्ष निर्धारित किया है, तो संगर्ष भी अवस्य ही करना पड़ेगा, परंत जो मनुस्य मुसीवतों से घबरा कर कारी को रोक देते हैं, वही मनुस्य जीवन में सफल नहीं हो प एक सहर में राकेश नाम का एक व्यक्ती रहता था, उसके परिवार में उसकी पतनी दो बच्चे एवं एक बेटी भी थी, राकेश मेहनत मजदूरी का काम किया करता था, परंत वह अपने परिवार के साथ बहुत ही खुसहाल जीवन वितीत कर रहा था, समय बीचता गया, औ का एवं लड़की भी बढ़ने लगे, राकेश की लड़की पाचवी कच्छा में अध्यान कर रही थी, एक दिन विद्यालय से छुटी होने के बाद, जब राकेश की लड़की अपने घर जा रही थी, तो किसी दूसरी लड़की ने उसे सीड़ियों से धक्का मार दिया, जिस वजह से उसके पैरों में चोट लग गई, चोट लगने की वजह से वह लंगडाती हुई अपने घर पहुचती है, तो उसके पिता पूचते हैं, कि बेती यह तुम्हें क्या हो गया है, तब वह लड़की उस घटना के बारे में अपने पिता जी को बताती है, तो उस दो-तीन दिन बीतने के बाद लड़की के पैरों में सूजा ना गई और उसे चलने फिरने में भी दिक्कत होने लगी। तब राकेस गाउवालों के कहने पर अपने बेटी को एक ओजह के यहां लेकर गए और ओजह कुछ जानता भी नहीं था। उसने जाड़ फूंक चालू कर दिया परंत पैर ठीक नहीं हुआ। समय भी इता गया और लड़की की हालत और भी अधिक खराव होने लगी। एक दिन राकेस अकेले में बैठा था तब वह मन में सोचने लगा कि अब क्या करें और उसने किसी डाक्टर को दिखाने का निश्चे किया। जिसकी लागत लगवक चालीस अजार होगी। यह सुनकर राकेस घवरा जाता है। परंत बेटी के पैरों का सवाल था। इसलिए वह पैसों की तलास करने लगा। कैसे भी करके उसने पैसों का इंतजाम किया। जिससे लड़की का आपरेशन भी हो जाता है। लड़की अपने घर आ जाती है। परंत उसके पैर में कोई सुधार नहीं दिख रहा था। जिससे उस लड़की के पीता को पुने चिंता होने लगती है। इसी तरह कई महीने तक इलाज चलता रहता है। लाखों रुपए खर्च भी हो जाते हैं। परंत कोई सुधार नहीं दिखता। जिसकी बज़े से पूरा परिवार दुखी हो जाता है। समय के साथ लड़की बड़ी होती गई और विवाह के योगे भी हो गई। तब राकेस ने एक साधरन से परिवार में उस लड़की का विवाह कर दिया। वह लड़की भी नए परिवार के साथ खुश थी। लड़की के जीवन में एक बार पुने खुश हाली आ गई। तब लड़की के पिता ने सोचा कि सायद सब कुछ ठीक हो चुका है परन्तु किस्मत में तो कुछ और ही लिखा था एक दिन वह बाजार जा रहा था तो किसी बड़े वाहन से उसका एक्सिडेंट हो जाता है जिसकी वजह से सिर में बहुत जादा चोंट लग जाती है और राकेश एक माह तक बिस्त ठीक होने पर वह सोचा सायद अब सब कुछ ठीक हो जाएगा तभी उसकी पतनी का स्वास्त धीरे धीरे खराब होने लगता है डांक्टरों को दिखाने पर पता चलता है कि उसकी पतनी को गंभीर बीमारी हो गई है परन्तु राकेश को पूर्ण विश्वास था कि हमारी प स्वास के साथ वह दवाईयां करवाता रहा जिससे उसकी पतनी के स्वास्त में सुधार आ गया दोस्तों इसके बाद राकेश के परिवार से पुने दुख के बादल छट जाते हैं और वह खुसी खुसी जीवन वितीत करने लगता है दोस्तों इस कहानी से हमें सीख मिलती ह कि दुख और सुख जीवन में रात और दिन की तरह हैं जो कभी अस्थाई नहीं रहते इसलिए हमें दुख के समय में कभी हिम्मत नहीं हारना चाहिए एवं सुख के समय में कभी एहंकार नहीं करना चाहिए दोस्तों भगवान स्री कृष्ण ने गीता में स्वयमी अर्जुन से कहा था कि जीवन एक संगहर से है यह कभी रुखना नहीं चाहिए दोस्तों आसा करते हैं यह कहानी आपको अच्छी लगी होगी इसी तरह ज्ञान वर्धक एवं पौराडी कथा कहानियों को सुनने के लिए कृपिया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं वीडियो में एक लाइक करके कमेंट में लिख दीजिए जैस्री कृष्ण राधे राधे